नमस्कार दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि अगर आप लोग paytm ka password bhul gaye हो तो कैसे आप अपना पासवर्ड पता कर सकते हो। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, हमने पेटीएम को ओपन करा, अपना नंबर डाला, तो अभी यहाँ पे मेरे से बोला गया पासवर्ड, तो मैं तो यहाँ पे अपना पासवर्ड भूल गया हूँ, तो मैं यहाँ पे लॉगिन ही नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप भी paytm ka password bhul gaye हो तो आप अपना पासवर्ड कैसे पता करोगे, यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। अगर आपको ये video पसंद आए वीडियोज़ को लाइक करना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे हमेशा ऐसी ही टेक ट्रिक्स की वीडियो सबसे पहले अपलोड होती रहती हैं। चलिए वीडियोज़ को शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि पेटीएम का लॉगिन पासवर्ड कैसे पता करना है। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इसके लिए ओपन करना होगा पेटीएम एप्लीकेशन को। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये पेटीएम, तो मैं जो यहाँ पे पेटीएम को ओपन कर लेता हूँ। और पेटीएम को ओपन करने के बाद आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, सॉरी जो प्रोफाइल का ऑप्शन है आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आप लोग यहाँ पे लॉगिन टू कंटिन्यू पे टच करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आप अपना पेटीएम नंबर डाल देंगे और उसके बाद में आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपसे बोला गया पासवर्ड, तो ऐसे में आप अपना पासवर्ड पता करोगे, आप पासवर्ड भूल चुके हो, है ना। तो यहाँ पे देखो आपको एक नया पासवर्ड बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है, देखो यहाँ पे आपको एक नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉरगॉट पासवर्ड का, छोटा सा ऑप्शन। तो आपको यहाँ पे फॉरगॉट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक कर देते हो, यहाँ पे आप अपना पेटीएम नंबर डालेंगे, उसके बाद में आप प्रोसीड नीचे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आप यहाँ पे डालेंगे। Then उसके बाद में आप कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे आपको दिखाएगा सेट न्यू पासवर्ड। तो यहाँ पे आपको एक नया पासवर्ड बना लेना है। देखो यहाँ पे दोस्तों आप लोग जो भी पासवर्ड डालोगे यही पासवर्ड आपके पेटीएम अकाउंट का बन जाएगा। मतलब कि जो आप अपना पासवर्ड भूल चुके थे तो अब आपका पासवर्ड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जो भी पासवर्ड रखना है अपने पेटीएम का वो यहाँ पे डाल देना और यही जो पासवर्ड होगा आपके पेटीएम का बन जाएगा, है ना, लॉगिन पासवर्ड। तो चलिए हम यहाँ पे एक नया पासवर्ड इंटर कर देते हैं। तो देखो यहाँ पे आपको पासवर्ड जो है मिनिमम फाइव डिजिट का डालना होगा और पासवर्ड यहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग यानी कठिन डालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे कैसे डालना है यहाँ पे आप, आप लोग देख सकते हो ये स्पेशल और यहाँ पे अल्फ़ाबेट है ना। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए आपने गणित के यहाँ पे अच्छा डाले, then उसके बाद में आप चाहो तो एट the rate लगा सकते हो, उसके बाद में ए बी सी डी के अच्छा लगा सकते हो, है ना। अपने हिसाब से कठिन जो है यहाँ पे आप पासवर्ड डालिएगा, ओके। तो आप लोग समझ गए होंगे कैसे पासवर्ड यहाँ पे आपको क्रिएट करना, आपको पता ही होगा। चलिए हम यहाँ पे एक पासवर्ड डाल देते हैं। ऑलराइट गाइस, तो हमने यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट कर लिया हूँ, आप लोग देख सकते हो। और आप जो पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे इसमें उसी पासवर्ड को आप नीचे डालेंगे। उसके बाद में आप नीचे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप लोग सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हो, आपको जो पासवर्ड होगा सक्सेसफुली रीसेट हो जाएगा और आपका जो पासवर्ड होगा आपके जो है पेटीएम अकाउंट से लिंक हो जाएगा। आप नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में अभी आपने जो पासवर्ड बनाया होगा उस पासवर्ड को आप यहाँ पे डालेंगे।
ओके गाइस, तो हमने अभी वो जो पासवर्ड क्रिएट करा था उसी पासवर्ड को डाल दिया। Then उसके बाद में आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे कि पेटीएम यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा पेटीएम जो है लॉगिन हो चुका है, पेटीएम अकाउंट है ना। तो अभी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा पेटीएम लॉगिन हो चुका है और आपने जो भी पासवर्ड क्रिएट करा है, अब जब कभी भी आपको पेटीएम लॉगिन करना होगा उसी पासवर्ड को डाल के यहाँ पे आप हमेशा लॉगिन कर सकते हो। अगर मैं थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ये मेरी पेटीएम को प्रोफाइल है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग जो इजीली paytm ka password अगर आप लोग भूल गए हो तो आप अपना पासवर्ड पता कर सकते हो, यानी कि चेंज कर सकते हो, है ना। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियोस को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए आज की इस video को यहीं पर करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।